फ्रेंड्स, Attractive और अच्छा दिखने की जब बात आती है सो हमें लगता है कि जब किसी पार्टी में जाएंगे या कहीं बाहर निकलेंगे, बाहर निकलने का मतलब है कि अगर हम अपने ऑफिस जाएंगे तभी अच्छे से टेंश होंगे। सो फ्रेंड्स, Attractive और अगर अच्छा दिखने की बात आ रही है सो ये Attractive दिखना आपकी हैबिट्स में होना चाहिए, यानी कि आप अगर अकेले में रहना या अपने अपनों के साथ भी जा रहे हैं सो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि आप अच्छे दिखने चाहिए, क्योंकि आपके अपने भी जब आपके साथ जा रहे हैं उन्हें भी प्राउड फील होना चाहिए कि अरे भाई हमारा लाइफ पार्टनर कितना Attractive दिखता है, या अगर बच्चों की बात करें तो उन्हें भी लगना चाहिए कि हमारे पेरेंट्स कितने Attractive दिखते हैं। जो सबसे पहला पॉइंट ले रही हूँ कि आपका ड्रेसिंग सेंस कैसा होना चाहिए, कि कई बार हमें लगता है कि अरे भाई मॉर्निंग वॉक पे ही तो जा रहे हैं, किसी भी तरीके की स्लीपर्स डाल लेते हैं, किसी भी तरीके का हम शॉर्ट डाल लेते हैं, किसी भी तरीके की टी शर्ट डाल लेते हैं और ऐसे ही निकल जाते हैं, देखने वाला कौन है सुबह सुबह। तो यहाँ पर फ्रेंड्स चीज समझ लीजिएगा कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं सो अच्छा शॉर्ट खरीदिए, अच्छा लोअर खरीदिए और अच्छी टी शर्ट खरीदिए, यानी कि वो ड्रेस केवल आपके मॉर्निंग वॉक के लिए होनी चाहिए। और जब उसमें आपको लगेगा कि अच्छे लग रहे हैं तो फ्रेंड्स देखिएगा कि आपकी जो चाल है वो अपने आप ही बदल जाएगी और आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी सर चढ़कर बोलेगा। टोटलिटी में बात कहने वाली यही है कि अगर कहीं थोड़ा सा भी निकलना पड़ रहा है तो ऐसे ही कैजुअल वे में मत निकलिए कि मुझे जानने वाला कौन है या कुछ भी ऐसे पहन लो चल जाएगा। हमेशा कोशिश करिए हर ओकेजन के लिए, हर टाइम के लिए आपकी जो ड्रेसेस हैं वो सिलेक्टेड होनी चाहिए और अच्छी होनी चाहिए। The same way friends, जो सेकेंड पॉइंट आ रहा है सिलेक्शन ऑफ ड्रेसेस, यानी कि आपकी चॉइस कैसी है। कई बार क्या होता है कि अगर हम एक नॉर्मल टी शर्ट भी खरीदते हैं तो हम रंग बिरंगी खरीद लेते हैं या उसमें ऐसे कलर्स होते हैं जो वाकई हमारी पर्सनैलिटी को सूट नहीं करते हैं। सो आपको ध्यान रखना है कि भाई जिस तरीके की आपकी पर्सनैलिटी है, जिस तरीके का आपका प्रोफेशन है या जिस तरीके का आपका नेचर है, उससे रिफ्लेक्ट होते हुए आपके कपड़े होने चाहिए, यानी कि उसमें कुछ भी लिखा है नहीं चलेगा। आप टी शर्ट खरीद रहे हैं, इवन then आप घर की भी खरीद रहे हैं, सो आपको ध्यान देना पड़ेगा उसमें जो लिखा है उसका सही मीनिंग निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है। The same way avoid करिए कि बहुत ज्यादा लिखी पड़ी टी शर्ट नहीं होनी चाहिए, लिखे पड़े तो स्वयं आप ही हैं। और उसी के साथ साथ जो कलर कॉम्बिनेशन है वो ठीक है कि नहीं ठीक है, यानी कि वो आउटडेटेड तो नहीं है। The same way आप जो फॉर्मल शर्ट्स भी खरीद भी ध्यान रखिएगा कि जो कलर्स हैं वो लाइट होने चाहिए, यानी कि इधर you can go with blue और व्हाइट। के अलावा अगर आप और किसी कलर में जा भी रहे हैं तो वो कलर भी सूदिंग होने चाहिए और बहुत ही लाइट होनी चाहिए। कई बार क्या होता है हमें ध्यान नहीं रहता है कि अरे भाई ब्राइट कलर या लाउड कलर की शर्ट्स हम पहन सकते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि चाहे आप मेल हो चाहे फीमेल हो, फॉर्मल क्लोथ्स में आपके इस तरीके के जो लाउड कलर्स होते हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। The same way friends, अगर फॉर्मल ड्रेसेस में आपको वाकई Attractive दिखना है सो आपको टाइम टू टाइम ये भी ध्यान रखना है आपकी जो शर्ट्स हैं उसके साथ साथ जो आपने ब्लेजर पहना है वो किस तरीके का है, यानी कि कई बार हम ध्यान नहीं देते, हम बिल्कुल स्ट्रेट या ढीला ढाला ब्लेजर ले लेते हैं। सो फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है कि वो भी प्रॉपर शेप में होना चाहिए, यानी कि this to this. कई लोगों को ये भी मिथ होता है कि भाई गर्मियों में सूट्स नहीं पहने जाते हैं। भी मैं बता दूं कि भाई चाहे गर्मियां हो चाहे सर्दियां हो, सूट सब में पहने जाते हैं। इवन then summers के आपके समर सूट्स होते हैं जिनको आप इजीली कैरी कर सकते हैं।
एंड फ्रेंड्स जो नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है कि कई बार ये जो एसेसरीज होती है उन पे हम ध्यान नहीं देते हैं, यानी कि किस तरीके की वॉच पहनी हुई है, किस तरीके की रिंग्स पहनी हुई है, इवन then गले में क्या डाला है। कुछ लोगों को बिल्कुल ध्यान नहीं रहता है कि वो गले में धागे डालते डालते पता नहीं कितने तरीके के धागे डाल लेते, और उन्हें यह भी ध्यान नहीं रहता है कि अरे भाई भगवान की भक्ति कर रहे हो तो दिल में करो। सो दुनिया भर के जो लॉकेट्स या ताबीज आप अपने गले में डाले रहते हैं वो भी अच्छा नहीं लगता। आपको भक्ति करनी है, इस तरीके की कोई भी चीज पहननी है, सो आप अपने शरीर के ऐसे अंग पे पहनिए जहां से वो विजिबल ना हो। अपने गले में जब भी इस तरीके का कुछ पहनते हैं फ्रेंड्स, अनड्यू वो दूसरों का ध्यान अपनी तरफ खींचता है, यानी कि वो कहीं से भी Attractive बिल्कुल नहीं लगता है। और इन्हीं एसेसरीज में फ्रेंड्स किसी भी तरीके की रिंग्स पहन लेना, यानी कि आर्टिफिशियल रिंग्स पहन लेना, या जितने भी नग मूंगा माणिक जितने भी होते हैं, जिसने कहा वो सारे के सारी उंगलियों में पहन लेना। सो फ्रेंड्स यहाँ पर भी मैं कह दूंगी कि भाई गॉड फियरिंग होना सही बात है, सबको भगवान से डरना चाहिए, लेकिन ये जो अंधविश्वास होता है कि पूरे के पूरे आपने हाथ ही भर लिए, वो भी आपका ये जो Attractive लुक है उसको कहीं ना कहीं डल कर देता है। इसी में जो मैं नेक्स्ट पॉइंट ले रही हूँ वो है मेकअप, कि आप किस तरीके का मेकअप कैरी कर रहे हैं। ये पॉइंट्स स्पेशली मैं फीमेल्स के लिए ले रही हूँ कि अगर आप कहीं मॉर्निंग में या आफ्टरनून में शिरकत कर रहे हैं तो शिमरी आई शेडो कैरी नहीं करना, और उसके साथ साथ ये जो पेस्टल आई शेडोज होते हैं उनको बिल्कुल कैरी नहीं करना है। आप न्यूड शेड का आई शेडो कैरी कर सकते हैं, आप लाइट पिंक कलर का आई शेडो कैरी कर सकते हैं। ये जरूर है कि शाम को अगर आप किसी पार्टी में जा रहे हैं वहां पर आप शिमरी आई शेडो भी कैरी कर सकते हैं और पेस्टल आई शेडो भी कैरी कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी ध्यान रखिएगा कि वो ड्रेस के साथ मैच कर रहा है अच्छी बात है, लेकिन वो आपके चेहरे के साथ भी मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कई बार चीजें ड्रेस के साथ तो मैच कर रही होती हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं हमारे चेहरे का जो कॉम्प्लेक्शन है उसको डल कर रहा हो या उसको Attractive दिखने में हिंड्रेंस क्रिएट कर रहा होता है। ध्यान रखिएगा किस तरीके का आप आई शेडो चूज करें। इन the same way कुछ लिपस्टिक्स के कलर्स होते हैं जो हमारे ऊपर बिल्कुल सूट नहीं करते हैं, यानी कि कुछ लोगों को मैंने देखा है कि अगर वो बहुत ही डल लिपस्टिक्स लगाते हैं तो उनकी कहीं ना कहीं चेहरे का जो कॉम्प्लेक्शन होता है वो डल हो जाता है। आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके ऊपर ब्राइट लिपस्टिक कलर सूट करते हैं तो आपको उन्हीं कलर्स में ब्राइट कलर्स लेने और ध्यान रखना है कि आप उनमें किस किस तरीके के चेंजेस कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स इसी में जो नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है कि आपने अच्छा पहन लिया, आप अच्छे दिख भी रहे हैं, लेकिन आपकी स्टाइल्स कैसी हैं। ऐसा तो नहीं जब स्टाइल्स की बात आ रही है तो आपको बैठना नहीं आता, आपको उठना नहीं आता, इवन then आपको अपने फेशियल एक्सप्रेशंस पर ही काबू नहीं है। कई लोगों को मैंने ये देखा है कि वो दिखने में तो बहुत अच्छे लग रहे होते हैं, यानी कि दूर से लगता है कि अरे भाई कितना अच्छा मेकअप किया है, कितने अच्छे कपड़े पहने हैं, लेकिन जब देखने की बात आती है तो वो सामने वाले को यूं करके देख रहे होते हैं, यानी कि उन्हें खुद नहीं पता होता है कि उनका मुंह खुला हुआ है, उनकी नजरें किस तरीके से होनी चाहिए, इवन then वो सीधे बैठे हैं कि नहीं बैठे, सीधे चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं, इसका उन्हें बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहता है। इवन then उनका जो सिटिंग पॉस्चर होता है उस पर भी ध्यान नहीं होता है कि उन्हें स्ट्रेट बैठना चाहिए। अगर फीमेल है तो फीमेल के भी जो लेग्स हैं वो कंट्रोल्ड वे में होने चाहिए, यानी कि दोनों जो उनके लेग्स हैं वो पास में सटे हुए होने चाहिए। सेम वे जो मेल्स का सिटिंग पॉस्चर है उसमें भी उन्हें ध्यान रखना चाहिए कि आप कहीं पे भी बैठे हैं तो आप फैल करना बैठे हैं और कैसे भी बैठे हैं। यानी कि कई कई मेल्स को तो ये भी गलतफहमी होती है कि अरे भाई वो मेल है, वो आराम से या कैजुअल वे में बैठ सकते हैं और वो हर लिहाज से अच्छे लग रहे हैं।
इस गलतफहमी को थोड़ा सा दिमाग से निकाल दीजिए। टोटलिटी में कहने वाली बात यही है कि भाई अच्छे तभी दिखोगे जब ये स्टाइल्स भी अच्छी हो। अगर स्टाइल से फूहड़पन झलक रहा है तो आप कतई अच्छे दिखने वाले नहीं हो। And friends last but not the least, आजकल एक ट्रेंड सा चल रहा है कि फुटवियर कैसा भी हो चल रहा है। लोगों की ये जो चप्पल पहनने की आदत होती है ना, ये बहुत इरिटेट करती है। और ये चाहे मेल हो चाहे फीमेल्स हो, कि अगर उन्हें मार्केट जाना है तो भी वो घर की चप्पल पर निकले जा, उन्हें ध्यान नहीं रहता कि क्या फर्क पड़ रहा है। इवन then किसी से मिलने भी जाना है, किसी के घर पे भी जाना है, वही जो वो रबड़ वाली चप्पल्स होती हैं वो उसी में चले जाते हैं। सो फ्रेंड्स, हो सकता है कि आपको लगता हो ये सादगी में आता है, ये बड़ा ही कैजुअल तरीका है, या आप ऐसे ही हैं, या आप कुछ भी करें कैसे भी कैरी करें आप अच्छे ही लगते हैं। सो फ्रेंड्स, इस गलतफहमी को भी दूर कर दीजिए। फुटवियर के लिए बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर रहिएगा कि आप कहाँ जा रहे हैं। इवन then अगर आप थोड़ा बहुत घर से निकल रहे हैं उस समय का फुटवियर आपका डिफरेंट होना चाहिए, यानी कि चप्पल तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। शू भी आप जो कैरी कर रहे हैं, सैंडल भी जो कैरी कर रहे हैं वो प्रॉपर और अच्छा होना चाहिए। The same way formals में तो बात ही अलग होती है, वहां पर आप अपना घिसा हुआ फुटवियर नहीं पहन सकते हैं कि अरे भाई ये कंफर्टेबल लगता है यही पहन के चल पड़ो। कंफर्ट को हमेशा ध्यान में रखिए, बट उसके साथ साथ स्टाइल होना बहुत जरूरी होता है। और उसी के साथ साथ भाई आज की डेट में फैशन ट्रेंड क्या चल रहा है। और फ्रेंड्स, वीडियो को सम अप करते करते लेडीज के लिए एक बोनस पॉइंट बताना चाहूंगी कि कई लेडीज को लगता है कि उनके जो ये लंबे बाल हैं बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो भाई लंबे बाल तो सबके अच्छे ही लगते हैं, लेकिन भाई इन लंबे बालों को भी तो कैरी करने का तरीका होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप कहीं भी जा रहे हैं तो आपने ऐसे ही बालों को घुमाया, क्लच लगाया और आप चल रहे हैं। आपको लग रहा है कि आप बहुत अच्छे लग रहे हैं, बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, आप फूहड़ दिखते हैं। आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई लंबे बाल हैं तो इसकी भी बहुत सारी स्टाइल्स होती हैं। आप पोनी बना सकते हैं, इनकी प्लीट्स बना सकते हैं, या इनको ठीक से खोल कर ही कैरी करिए, ये नहीं कि कैसे भी क्लच लगाया और निकल पड़े। सो फ्रेंड्स, वीडियो को सम अप करते हुए सिर्फ इतना कहूंगी, Attractive दिखना, स्टाइलिश दिखना, अच्छा दिखना आपके ही हाथ में हो। भगवान ने ऑलरेडी आपको बहुत अच्छी सूरत और सीरत दी हुई है। ये अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अब आप अपने आप को कितना अच्छे तरीके से संवार सकते हैं। सो फ्रेंड्स, होप आपको पूरा का पूरा ये वीडियो पसंद आया होगा, तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, और ऐसे ही लाइफ लेसन्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। So thanks a lot for giving me this much time.